नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technologyup. दोस्तों कुछ दिन पहले की बात है, मैंने जो है अपना इंपॉर्टेंट डेटा इस पेन ड्राइव में सेव करके रखा हुआ था और मेरे को पता नहीं था कि इसमें मेरा इंपॉर्टेंट डेटा है और मैंने जो है इस पेन ड्राइव को बिना देखे फॉर्मेट कर दिया और बाद में मेरे को पता चला कि इस पेन ड्राइव में जो मेरा डेटा था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अब मैं उसको कैसे रिकवर करूं। आपके साथ भी इसी तरह का जो है सिनेरियो कभी हुआ होगा या फिर काफ़ी सारे जो लोग रहते हैं वो अपना डेटा जो एक्सटर्नल जो स्टोरेज डिवाइस रहते हैं जैसे कि पेन ड्राइव हो गया, USB हार्ड ड्राइव होगी या फिर कंप्यूटर का जो सी डी ई ड्राइव रहते हैं उसमें संभाल के रखते हैं, या फिर इसके साथ साथ उनका जो SD card रहता है, मोबाइल का जो मेमोरी कार्ड रहता है, कहीं पर जाते हैं घूमने के लिए, वहाँ से फ़ोटो कैप्चर करते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो कई बार क्या होता है कि जाने अनजाने में या फिर जो है हम स्पेस कम करने के चक्कर में अपना डेटा डिलीट कर देते हैं या फिर फॉर्मेट कर देते हैं और फिर बाद में हमें पता चलता है कि यार ये तो मेरा इंपॉर्टेंट डेटा था, अब मैं इसको कैसे रिकवर करूं क्योंकि इसकी इसकी जो है मेरे को काफ़ी ज़रूरत है। तो डोंट वरी, अगर आपके साथ भी कुछ इस तरह का जो है सिनेरियो हुआ है और आप भी अपना डिलीट हुआ, फॉर्मेट हुआ या फिर corrupted हुए डेटा को आसानी से रिकवर करना चाहते हो तो मात्र तीन स्टेप में जो है रिकवर कर सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। बने रहे वीडियो के एंड तक और इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
तो दोस्तों किसी भी डेटा को अगर आपको रिकवर करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपके पास एक सॉफ्टवेयर होना चाहिए और मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसे आप टेनोशेयर का ये जो 4DDiG window data recovery software है इसकी मदद से कैसे रिकवर कर सकते हो। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो टेनोशेयर का जो 4DDiG window data recovery software है इनकी जो है एक सेल भी चल रही है, Christmas and new year sale. अगर आप इस सॉफ्टवेयर को बाय करना चाहते हो, खरीदना चाहते हो तो आपको जो है पिचहत्तर परसेंट तक का जो है आपको ऑफ मिलेगा। तो यहाँ से आप इसको बाय भी कर सकते हो, फ्री वर्जन भी यूज कर सकते हो। अगर बाय करोगे तो आपको यहाँ पर देख सकते हो Christmas and new year sale पिचहत्तर परसेंट ऑफ अप टू। तो यहाँ से आप जो है इसको बाय कर सकते हो। काफ़ी अच्छा जो इनका सेल चल रहा है क्रिसमस का और न्यू ईयर का। चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप जो है डेटा रिकवर कर सकते हो। तो इसके लिए जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है उस लिंक पर आपको प्रेस करना है। जैसे ही प्रेस करेंगे आपके सामने टेनोशेयर का जो है 4DDiG window data recovery का ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देख सकते हो all in one solution to perform data recovery for all scenario, यानी कि किसी भी तरीके का डेटा को आस, आसानी से रिकवर कर सकते हो। यहाँ पर बताया है, यहाँ पे फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, मैक यूज करते हो तो मैक के लिए यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और बाय करना चाहते हो तो यहाँ से बाय कर सकते हो। इसके साथ साथ देखिए डिलीट फाइल रिकवर कर सकते हो, फॉर्मेट हो गई ड्राइव उसको रिकवर कर सकते हो, पार्टीशन लॉस हो गया उसको भी रिकवर कर सकते हो, एक्सटर्नल डिवाइस जो रहते हैं pen drive, USB hard drive उसमें भी रिकवर कर सकते हो, जो मेमोरी कार्ड रहते हैं सिस्टम क्रैश हो जाता है तब भी रिकवर कर सकते हो, रो फाइल को भी रिकवर कर सकते हो। इसके साथ साथ किसी भी फॉर्मेट में था आपका data, photo, office document, video, email archive, audio, other, सब डेटा जो है आसानी से रिकवर कर सकते हो मात्र तीन स्टेप में, ठीक है, जो कि मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर इसको फ्री में जो है डाउनलोड कर लेना है। फ्री डाउनलोड का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके, और ये जो है विंडो एट, सेवन, इलेवन जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम है सबके लिए अवेलेबल है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर supported system and language eight, ten, eleven, seven, eight, और यहाँ पर फाइल सिस्टम लैंग्वेज यहाँ पर देख सकते हो, और सपोर्टेड स्टोरेज डिवाइस। तो यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर जो है इस डाउनलोड हो गया है। अब इसको कर लेते हैं यहाँ से ओपन, और ओपन करके सबसे पहले इसको जो है रन कर लेते हैं और इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं टिक कर, यहाँ पर टिक रहेगा तो टिक कर देना आपको, ठीक है, इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद कुछ सेकंड के बाद ये सॉफ्टवेयर है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है सॉफ्टवेयर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो, अदरवाइज इसका जो है आइकन कुछ इस तरह से आपके कंप्यूटर पीसी में आ जाएगा। अब क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करके या फिर राइट क्लिक करके ओपन कर लेना है, यानी कि लॉन्च कर लेना है। उसके बाद इसका जो इंटरफेस है कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। Select a location to start data recovery. अगर आपको अपनी ड्राइव से, जो कंप्यूटर की जो C drive, D drive, E drive रहती है, वहां से रिकवर करना है तो यहाँ से सेलेक्ट करके वहां से रिकवर कर सकते हो। कॉमन लोकेशन डेस्कटॉप से रिकवर करना है, रिसाइकल बिन से करना है, फोल्डर कोई देना है तो यहाँ से दे सकते हो। और अगर आपका सिस्टम क्रैश हो गया तो उसको भी जो है यहाँ से रिकवर कर सकते हो। और देखिए फोटो रिपेयर और वीडियो रिपेयर भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको जो है पेन ड्राइव से दिखा रहा हूँ कैसे रिकवर करना है। तो अगर आपको किसी भी एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस से डेटा रिकवर करना है तो सबसे पहले उसको आपको अपने कंप्यूटर में लगाना है, ठीक है। यहाँ पर मैं लगा देता हूँ और अभी यहाँ पर देख सकते हो उसका आइकन यहाँ पर नहीं आ रहा। और जैसे आप USB पेन ड्राइव या फिर एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस रहते हैं, SD card या फिर जो है हार्ड ड्राइव लगाएंगे तो यहाँ पर उसका आइकन आ जाएगा। तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ और लगाते ही यहाँ पर देख सकते हो उसका आइकन यहाँ पर रीड कर लिया है और यहाँ पर उसका आइकन आ गया है, ठीक है। अब मैं जो है उसको यहाँ पर देख सकते हो USB ड्राइव यहाँ पर आ गया। अब सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या डाटा है और किसको मैं रिकवर करने चाह रहा हूँ। यहाँ पर देखिए माई ऑफिस डेटा, इसके अंदर ये कुछ फाइल है, इसको मैं जो है परमानेंट शिफ्ट के साथ डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने परमानेंट देखे, are you sure you want to permanently delete this folder, yes कर दिया। यहाँ पे फोल्डर खाली हो गया है, ठीक है। और मैं इसको कर देता हूँ बंद। अब यहाँ पे देखिए खाली है बिल्कुल। अब रिकवर करना है तो यहाँ से हमें रिकवर करना है, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर देखिए स्टार्ट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। और जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए फास्ट स्कैनिंग जो स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पर दिखा देगा डिलीटेड फाइल और एग्जिस्टिंग फाइल। और यहाँ पर आप इसको जो है प्यूज स्टॉप कर सकते हो अगर आपको लगता है कि डेटा आ गया तो, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो ट्री व्यू और यहाँ पर फाइल व्यू भी आप कर सकते हो, फोटो डॉक्यूमेंट जो भी है उसको व्यू भी कर सकते हो। और डिलीटेड फाइल में यहाँ पर देख सकते हो माई ऑफिस डेटा यहाँ पर आ गया है। तो इस तरह से अगर आप इसको प्योज करना है और इसको स्टॉप करना है तो ये भी आप कर सकते हो। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अब यहाँ पे जो है स्कैनिंग कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे डिलीटेड फाइल में यहाँ पर जो फोल्डर हमने डिलीट किया था वो यहाँ पर आ गया और इसके अंदर जो भी डेटा था यहाँ पर दिखा दिया है। आप जिसको भी आपको रिकवर करना है उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। मेरे को सभी को रिकवर करना है तो यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए रिकवर का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस करना है। अब यहाँ पर कह रहा है कि इसको रिकवर करने के लिए आपको जो है ये सॉफ्टवेयर बाय करना पड़ेगा।
इनकी कुछ लिमिट रहती है कि इतने साइज़ तक आप जो है फ्री में रिकवर कर सकते हो। अगर उस साइज़ से ज़्यादा हो जाता है आपका डेटा तो फिर आपको ये सॉफ्टवेयर बाय करना पड़ेगा। तो मैंने ऑलरेडी ये सॉफ्टवेयर बाय कर रखा है। तो यहाँ पर देखिए अगर बाय कर रखा है तो यहाँ पर रजिस्टर्ड का ऑप्शन आपको मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करके जो है यहाँ पर जिस भी ईमेल आईडी से आपने बाय कर रखा है, जो कोड आया है रजिस्ट्रेशन कोड, वो यहाँ पर आपको जो है ईमेल आईडी और यहाँ पर कोड मेंशन करके जो है रजिस्टर कर लेना है। तो चलिए पूरी डिटेल में मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने जो है ईमेल आईडी और जो रजिस्ट्रेशन जो कोड रहता है वो मैंने मेंशन कर दिया। अब देखिए रजिस्टर्ड इस पर प्रेस किया और यहाँ पर कुछ सेकंड के बाद जो है ये सॉफ्टवेयर जो है रजिस्टर्ड हो जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर रजिस्टर्ड सक्सेसफुली और यहाँ पर दिखा देगा कि कब तक आपका जो है ये वैलिड रहेगा, ठीक है, कितने कंप्यूटर के लिए आपने लिया है। और यहाँ पर ओके कर देते हैं। अब यहाँ पर आपको जो है लोकेशन देनी है कहाँ पर आपको अपना डेटा सेव करना है। अगर डेस्कटॉप पे सेव करना है तो डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लीजिए, अगर किसी सी डी ई ड्राइव में करना है तो वो सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ तो डेस्कटॉप मैंने सेलेक्ट कर लिया। सी में करना है, कोई नया फोल्डर क्रिएट करना है तो वो भी आप जो है यहाँ पर बना सकते हो, उस फोल्डर का नाम दे सकते हो। तो मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ, डेस्कटॉप मैंने सेलेक्ट कर लिया। और जब देखिए यहाँ पर जब लोकेशन सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ पर आपको रिकवर करना है, उसके बाद यहाँ पर रिकवर का जो ऑप्शन है इस पर आपको प्रेस करना है। और यहाँ पर देखिए रिकवरी कंप्लीट हो गया है और व्यू रिकॉर्ड पर जाएंगे तो यहाँ पर भी आपका डेटा दिखा देगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ के नाम से था और जो फाइलें थी यहाँ पर कंप्लीट सारी फाइलें आ गई हैं। और डेस्कटॉप पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। और यहाँ पर जब हम रिकवर करते हैं तो 4DDiG करके नाम से एक फोल्डर क्रिएट हो जाता है। इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिए ऐसे ड्राइव थी हमारी पेन ड्राइव, उसके अंदर जो है डिलीटेड फाइल्स और यहाँ पर माई ऑफिस डेटा, इसके अंदर है हमारा डेटा। तो इसके अंदर है, मैं ओपन करके यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो इस तरह से आप जो है आसानी से रिकवर कर सकते हो। मैंने आपको जो है लाइव प्रूफ दिखा दिया। और दोस्तों अगर आपको इस सॉफ्टवेयर को बाय करना है तो यहाँ पर देखिए बाय नाउ का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। और जब बाय नाउ के ऑप्शन पर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा बाय टेनोशेयर 4DDiG और यहाँ पर दिखा देगा कि एक मंथ के लिए लेना है तो यहाँ पर कितना प्राइस रहेगा, वन ईयर के लिए कितना और लाइफ टाइम के लिए लेना है तो कितना रहेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर जो है एक मंथ के लिए लेते हैं तो आपको जो है क्या क्या यहाँ पर जो है फीचर्स मिलेंगे, यहाँ पर कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। और जो है आप पेमेंट कर सकते हो पेपैल, यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तीस दिन की जो है मनी बैक गारंटी रहती है, इंस्टेंट डिलीवरी बाय ईमेल, सौ परसेंट सिक्योर है, फ्री कस्टमर सपोर्ट आपको मिलता है। कुछ मन में सवाल है तो यहाँ से आपको जो उसका आंसर मिल जाएगा। और यहाँ पर इनका जो है Christmas and new year sale भी चल रही है, जहां पर आपको पिचहत्तर परसेंट तक का जो है ऑफ मिलेगा।
तो दोस्तों इस तरह से आप भी जो है आसानी से मात्र तीन स्टेप फॉलो करके आपका डेटा किसी भी तरीके का जो है आसानी से रिकवर कर सकते हो, जो कि मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखा दिया, स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया है। और जो है ये टेनोशेयर का जो 4DDiG window data recovery software है, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और इनका जो है क्रिसमस एंड न्यू ईयर का ऑफर भी चल रहा है, जिसमें आपको पिचहत्तर परसेंट तक जो है ऑफ मिलेगा। अगर आप इस सॉफ्टवेयर को बाय करना चाहते हो तो बाय भी कर सकते हो, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसके बारे में आपकी क्या राय है, क्या फीडबैक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं प्रदीप फिर मिलता हूँ इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।